देश में आसमान छूव रही डाल की कीमतें आचानक नीचे गिरी हैं डाल के भाव में करीब 40 फीसदी की गिराबट आई है आखिर क्यों डाल की कीमत इतनी कम हुई इसका जवाब जानने के लिए EVP News समबादाता उमेश कुमावत में पड़ताल की आज डाल की बढ़ती घटत की कीमत पर खुलासा पिछले चार दिनों से डालों के बाजारों में हड़कम मचा हुआ है क्योंकि डालों की कीमते अचानक से घट गई है और कलिप 40 फीस दी डालों की कीमते घट गई हैं मार्केट में है अच्छी खबर है डाल खान देवालों के लिए लेकिन १ुक्त रिंपारी जो रिकेल है अभी डालों की कीमते घटा जांतरी अपर मॉज्टान था थल गवारी यहां पर मौत युछ प्रश्टी तक हो गये इसलिए आ गई है दालों के दामों में जबरदस्त गिरावट अभी तूर दाल की फसल आने में तीन महिने का वक्त बाकी है नई दाल मार्केट में आई नहीं तो फिर कैसे घट गए दालों के दाम और वो भी 40 फिसदी तक सुनिये खुद व्यापारी बता रहे है वजह इसका मतलब तो साफ है कि बड़े व्यापारियों के पास दाल मौजुद थी लेकिन वो बाजार में नहीं दिख रही थी और दालों के दाम आसमान छू रहे थे अब जब केंदर सरकार ने विदेशों से दाले इंपोर्ट की तो डर के मारे जमाखोर व्यापारी अपनी दाल बाजार में उतार रहे हैं और इस वजह से घटे है दालों के दाम जरा देखिए 15 दिन पहले क्या थे दालों के दाम और अब क्या है तूर दाल 15 दिन पहले 105 रुपई से 120 रुपई तक और अब 70 से 80 रुपई मूंग दाल 15 दिन पहले 80 से 90 रुपई तक और अब 60 से 70 रुपई तक उड़त दाल 15 दिन पहले 135 और अब 110 चना दाल 15 दिन पहले 120 और अब 75 यह है दाल का खेल डाल का काला बाजार जो अब खुदबखुद सामने आ रहा है डाल की नई फसल तो आई नहीं लेकिन होलसेल मार्केट में नजाने कहां से डाल आ गई और डाल की दाम घट गए लेकिन क्या आपको इन दामों में दाल मिल रही है मुंबई के कुछ इलाकों म में हमने देखा तो दाल की कीमते अभी भी आस्मान चू रही हैं यानि खुद्रा व्यापारियों ने पहले से बड़े हुए दामों में दाल खरीदी थी इसलिए वो नुकसान लेने के लिए तयार नहीं है और इसलिए वो दालों के दाम नहीं घटाएंगे लेकिन उस किसान का क्या जिसकी दाल की फसल अभी आने वाली है और दालों के दाम घट गए पिछले साल से अब तक दालों को अच्छे दाम मिलने से महराष्ट्र और करनाटक समय देश के कई किसानों ने दालों की ज़्यादा बुआई की चिंते में हैं कि आईसे किमत तूर दाल को जो मिलेगी तो उनका बहुत कभी भी नुकसान होने वाला है खुद प्रधान मंद्री नरेंद्र मोदी ने इस साल 15 अगस्त को लाल किले से कहा था कि दालों की ज़्यादा बुआई हुई है देश में जितनी दालों की खपत है उससे दालों का उत्पाद कम होता है पिछले साल सूखे की वजह से देश में दालों का उत्पाद केवल 17.4 मिलियन मेटरिक टन हुआ जबकि देश में दालों की खपत 22 मिलियन मेटरिक टन है इस कमी की वजह से हर साल दालों के दाम बढ़ते हैं और हमें कैनडा, मैनमार, अफरिका और अस्ट्रिलिया से दाल इंपोर्ट करनी पड़ती है लेकिन इसी कमी का फायदा उठाते हैं व्यापारी जिसका अब परदा फाश हुआ है देश भर में दाल की कीमतों में भारी गिरावट आई है भुपाल में अरहर दाल की कीमत 130 से घटकर करीब 100 रुपे रह गई है चना 115 से घटकर 85 उड़त 135 से घटकर 105 रुपे में विक्रा है लखनों में अरहर की कीमत 125 से घटकर 90 रुपे और चनादाल की कीमत 120 से घटकर 85 रुपे पटना में अरहर दाल की कीमत 110 से घटकर 95 रुपे और चनादाल की कीमत 100 रुपे से घटकर 90 रुपे रह गई है